हमने लचीले संविधान के गुणों को देखा, अब हम उनके दोषों को देखेंगे कि संविधान में, लचीले संविधान में क्या-क्या दोष होते हैं, जिसमें पहला जो दोष है स्थायित्व का अभाव। लचीले संविधान को अस्थिर व अस्थायी कहा गया है क्योंकि इसमें सरलतापूर्वक संशोधन की व्यवस्था राजनीतिक जीवन में अस्थिरता उत्पन्न करती है। ऐसे संविधान की उपमा उस नदी से दी जाती है जिसमें लगातार बाढ़ आते रहती है कि जब चाहे इसमें परिवर्तन करते हैं। ये इसका एक दोष है। जैसे कि हम देखेंगे चीन को उदाहरण के रूप में, तो चीन का जो संविधान है वो एक लचीला संविधान है और यहाँ का जो सर्वोच्च दल के नेता होते हैं या आ, पार्टी होती है वो अपनी इच्छा के अनुसार इसमें परिवर्तन करते रहते हैं। जैसे चीन की जो विधिवत स्थापना हम उन्नीस सौ उनचास से हम मानते हैं और उन्नीस सौ उनचास से लेकर 1980 तक अगर हम चीन को देखें तो चीन सिर्फ एक कृषि प्रधान देश था। चीन में कोई बहुत बड़ी उन्नति नहीं हुई थी। इसके बाद हम देखेंगे जब माओ ने चीन में आंदोलन किया, उसमें उन्होंने समाजवादी व्यवस्था से आगे बढ़ाकर पूंजीवादी व्यवस्था की ओर चीन को लाया। जैसे ही ये परिवर्तन हुआ 10 साल के अंतर्गत 1980 से 1990 के बीच में चीन जो था वो बहुत ज़्यादा उन्नति करने लगा। इतना ज़्यादा उन्नति उसने किया कि उसने अमेरिका के बाज़ार को भी उसने टक्कर दिया है। 10-12 सालों में अमेरिका में एक क्रांति होना शुरू हो गया मेड इन चाइना के विरुद्ध, क्योंकि जो चीन था वो अमेरिका से भी आगे बढ़ गया। क्यों वो आगे बढ़ गया? क्योंकि उसने अपने संविधान में मनचाहा परिवर्तन कर दिया, नीतियों में भी और संवैधानिक तरीकों से भी। दूसरा हम इसका उदाहरण हम देख सकते हैं अरब से। अरब जो कंट्रीज़ हैं वहाँ के जो संविधान है वो संविधान कठोर संविधान है और आज भी वहाँ की जो महिलाएं हैं वो अपनी आज़ादी के लिए क्रांतियाँ कर रही हैं और आज भी उन्हें आज़ादी नहीं मिली है। और भी हम इसका उदाहरण देख सकते हैं, जैसे कि डेनमार्क है, स्विट्जरलैंड है, ये सारी जो कंट्री हैं यहाँ पर भी धार्मिक कट्टरता बहुत थी, पर इन्होंने धार्मिक कट्टरता को छोड़कर नागरिकों के उत्तम जीवन के लिए और उन्नति के बारे में सोचा और अपने संविधान में इन्होंने परिवर्तन किया है।
हम भारत की तरफ देखते हैं तो भारत ने अपने संविधान में जब ज़रूरत हुई परिवर्तन करने की तो परिवर्तन भी किया, और जब ज़रूरत थी कि परिवर्तन नहीं करना है, कठोर रखना है, तो उन्होंने कठोर भी रखा है। तो भारत ने जो भी डिसीजन लिए हैं अपने देश की परिस्थितियों के अनुसार ही लिए हैं। जैसे कि भारत में एक मांग चल रही है, खालिस्तान की मांग, कि हमें भारत से अलग एक खालिस्तान चाहिए, तो भारत ने उस मांग को कभी भी स्वीकार नहीं किया है। पूर्वोत्तर के राज्यों में देखें, उत्तर पूर्व के राज्यों में अगर हम देखें, वहाँ पर भी पृथक जो राज्य है, अलग होने की जो मांग है वो चलती है, पर भारत ने कभी भी उनको अलग नहीं किया। इस मामले में भारत जो है वो कठोर है, पर कई सारे ऐसे जो चीज़ें हैं, जो जायज़ जो मांग है, उस पर जो भारत है ज़रूर चर्चा करता है। तो भारत अपनी समय परिस्थिति जहाँ परिवर्तन चाहिए तो परिवर्तन भी करता है, जहाँ पर कठोरता बरतनी है तो वहाँ तो वहाँ पर भारत का जो संविधान है वो कठोर है। दूसरा है नागरिकों के अधिकार की सुरक्षा नहीं। परिवर्तनशील संविधान मुख्यतः अलिखित होने के कारण एवं सरलतापूर्वक संशोधन होने के कारण शासक वर्ग मनमाने तरीके से नागरिकों के अधिकारों के साथ खिलवाड़ कर सकते हैं, अतः जनता के अधिकार सुरक्षित नहीं है। नागरिकों के लिए जो अधिकार होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जो उनको दिए भी जाने चाहिए। अधिकार देने से ज़्यादा ये भी इम्पोर्टेंट है कि उन अधिकारों की सुरक्षा भी की जाए। जैसे कि भारत, भारत में छुआछूत बहुत होते थे। क्या महात्मा गांधी जी छुआछूत के विरोधी नहीं थे? वो विरोधी थे। पंडित सुंदरलाल शर्मा को देखिएगा, उन्होंने भी छुआछूत का विरोध किया, पर फिर भी भारत में ये जो छुआछूत है वो कभी गया नहीं, कभी समाप्त नहीं हुआ। जब इसे संविधान में लिखा गया अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता विरोध, तब जाके भारत में ये छुआछूत जो है वो समाप्त हुआ। अगर संविधान कठोर ना हो, लचीला हो, तो जो ये अधिकार दिए गए हैं इन अधिकारों को बदला भी जा सकता है, समाप्त भी किया जा सकता है, अगर ना लिखा जाए या वो लचीला संविधान हो। इसलिए जो कठोर संविधान होता है वो नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा करता है। तीसरा, संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त।
परिवर्तनशील संविधान संघात्मक शासन वाले राज्यों के लिए अनुपयुक्त है, क्योंकि संघात्मक शासन में केंद्र व राज्यों के बीच शक्ति का विभाजन होता है एवं संघात्मक शासन में संशोधन प्रक्रिया में केंद्र के साथ-साथ राज्यों की भी भागीदारी होती है। इसके विपरीत जो लचीला संविधान में केवल केंद्रीय सरकार व्यवस्थापिका ही मनचाहा संशोधन करके राज्यों के अस्तित्व के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं। परिणाम स्वरूप शीघ्र परिवर्तन के कारण दोनों सरकारों के मध्य संघर्ष और गतिरोध उत्पन्न होगा। अतः संघात्मक राज्य में लचीले संविधान को अपनाया ही नहीं जा सकता। देखिए यहाँ पर जो हमें संघात्मक शासन की आवश्यकता क्यों होती है और कहाँ पर होती है? जहाँ का क्षेत्रफल बहुत बड़ा हो, जहाँ की जनसंख्या बहुत बड़ी हो, वहाँ पर संघात्मक शासन जरूरी है। संघात्मक शासन हमने अपनाया है तो जाहिर सी बात है कि राज्यों को भी कानून निर्माण करने की शक्ति दी जाएगी। जब राज्यों के पास भी कानून निर्माण की शक्ति है, उनके पास भी विषय हैं, तो उनका स्पष्ट उल्लेख करना भी ज़रूरी है। अगर उसमें स्पष्ट उल्लेख ना किया जाए और संविधान को कठोर ना बनाया जाए तो केंद्र और राज्य में विवाद हो सकते हैं और होते भी हैं। जैसे कि भारत में हमने संघात्मक शासन को के विषय को तीन भागों में बांटा है, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ये सूचियां हैं जो केंद्र और राज्य में विषयों को विभाजित करती हैं। तीन दो सौ तेरह विषय हैं जो केंद्र और राज्य में विभाजित हैं। यदि इसका स्पष्ट उल्लेख ना किया जाए, लिखा ना जाए, कठोर संविधान ना हो, तो यहाँ पर दोनों में विवाद हो सकते हैं। और हर चीज़ के लिए, हर बातों के लिए हम न्यायपालिका के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते हैं, क्योंकि न्यायपालिका का जो कार्य है वो कार्य है नागरिकों की समस्या का समाधान करना, ना कि राज्यों के विवादों को या राज व्यवस्था की समस्या को सॉल्व करना। तो न्यायपालिका का प्राथमिक कार्य और कर्तव्य है नागरिक समस्याओं को दूर करना।
फिर भी अगर हम देखें न्यायपालिका के पास जितने भी केसेस आते हैं उसमें जो प्राथमिकता जो है न्यायपालिका अपील के केसों को बाद में सुनती है, लेकिन सबसे पहले वो केंद्र और राज्य के जो विवाद होते हैं उनको सुनते हैं, क्योंकि ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो इससे हम ये समझते हैं कि जहाँ संघात्मक शासन है, शक्ति का विभाजन है, वहाँ पर केंद्र और राज्य में विवाद होंगे। यदि हम संविधान को लिखें और उसको कठोर बनाएं तो यहाँ पर जो विवाद है वो, अ, नहीं होंगे या होंगे भी तो बहुत कम होंगे, और उसके लिए न्यायपालिका भी है। अगला है शासन के निरंकुश होने का भय। परिवर्तनशील संविधान में सत्ताधारी बहुमत में होने के कारण संकट काल में ही नहीं, शांति काल में भी संविधान का परिवर्तनशीलता का लाभ उठाकर उसमें अपनी इच्छा अनुसार परिवर्तन कर सकते हैं। इसके अलावा सत्ताधारी बहुमत में होने के कारण अपनी शक्तियों को मनमाने ढंग से बढ़ाकर निरंकुश शासन की आधारशिला रख सकते हैं। आइए हम देखते हैं इसमें एक उदाहरण। हम अर्थशास्त्र को तो जानते ही हैं। अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने ये लिखा है कि कोई भी शासक अपनी इच्छा अनुसार या अपनी स्वेच्छा से शासन नहीं करेगा। शासक जब भी कोई निर्णय लेगा, जब भी कोई कार्य करेगा तो मंत्री परिषद से परामर्श करके ही कोई कार्य करेगा। अर्थशास्त्र का अनुसरण जो है ब्रिटिश शासन ने भी किया था। जैसे भारत में गवर्नर जनरल का पद होता है, जैसे गवर्नर जनरल के लिए एक कार्यकारिणी परिषद होती थी और कार्यकारिणी पर-, परिषद के परामर्श से गवर्नर जनरल को कार्य करना होता था। प्रारंभ में ये जो परामर्श को मानना बाध्यकारी नहीं था, पर बाद में गवर्नर जनरल के लिए इन परामर्शों को मानना बाध्य हो गया। उसी प्रकार से स्टेट गवर्नर थे, वो भी मंत्री परिषद के परामर्श पर उनको कार्य करना होता है। तो अगर हम भारत की बात करें तो भारत के संविधान में अनुच्छेद 75 में सामू-, सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत है, जिसमें प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद अपने, अ, विभिन्न कार्यों के लिए सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। तो यहाँ हमें ये पता चलता है कि अगर एक व्यक्ति को पूरी तरीके से शक्ति दी जाए और उसे परामर्श को मानने के लिए बाध्य ना किया जाए तो वो निरंकुश हो सकता है, और निरंकुशता से निरंकुशता जो होती है वो भय उत्पन्न करती है शासन के लिए। पांचवा, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना। संशोधन प्रक्रिया चूँकि सरल होती है, इसलिए संविधान राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना बन सकता है। जिस किसी दल का संसद में बहुमत होता है, वह संविधान में जैसा चाहे वैसा संशोधन कर सकते हैं तथा बहुमत बहुसंख्यक जनता के हितों की उपेक्षा कर सकते हैं। जैसे कि यूरोप के जितने भी देश थे और जितने देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया था, वो सब राजनीतिक दलों के ही निर्णय के कारण हुआ था। रा, इन राजनीतिक दलों में व्यापारी वर्गों का वर्चस्व था। आधे से ज़्यादा जो लोग थे, नेता थे, वो महत्वाकांक्षी थे। तो अपनी इच्छा के अनुसार, अपने बहुमत के आधार पर इन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में देश को डाल दिया, झोंक दिया। तीसरा, संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त परिवर्तनशील संविधान संघात्मक शासन वाले राज्यों के लिए अनुपयुक्त है, क्योंकि संघात्मक शासन में केंद्र व राज्यों के बीच शक्ति का विभाजन होता है एवं संघात्मक शासन में संशोधन प्रक्रिया में केंद्र के साथ-साथ राज्यों की भी भागीदारी होती है। इसके विपरीत जो लचीला संविधान में केवल केंद्रीय सरकार व्यवस्थापिका ही मनचाहा संशोधन करके राज्यों के अस्तित्व के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं। परिणाम स्वरूप शीघ्र परिवर्तन के कारण दोनों सरकारों के मध्य संघर्ष और गतिरोध उत्पन्न होगा। अतः संघात्मक राज्य में लचीले संविधान को अपनाया ही नहीं जा सकता। देखिए यहाँ पर जो हमें संघात्मक शासन की आवश्यकता क्यों होती है और कहाँ पर होती है? जहाँ का क्षेत्रफल बहुत बड़ा हो, जहाँ की जनसंख्या बहुत बड़ी हो, वहाँ पर संघात्मक शासन जरूरी है। संघात्मक शासन हमने अपनाया है तो जाहिर सी बात है कि राज्यों को भी कानून निर्माण करने की शक्ति दी जाएगी। जब राज्यों के पास भी कानून निर्माण की शक्ति है, उनके पास भी विषय हैं, तो उनका स्पष्ट उल्लेख करना भी ज़रूरी है। अगर उसमें स्पष्ट उल्लेख ना किया जाए और संविधान को कठोर ना बनाया जाए तो केंद्र और राज्य में विवाद हो सकते हैं और होते भी हैं। जैसे कि भारत में।
हमने संघात्मक शासन को के विषय को तीन भागों में बांटा है, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। ये सूचियां हैं जो केंद्र और राज्य में विषयों को विभाजित करती हैं। तीन दो सौ तेरह विषय हैं जो केंद्र और राज्य में विभाजित हैं। यदि इसका स्पष्ट उल्लेख ना किया जाए, लिखा ना जाए, कठोर संविधान ना हो, तो यहाँ पर दोनों में विवाद हो सकते हैं। और हर चीज़ के लिए, हर बातों के लिए हम न्यायपालिका के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते हैं, क्योंकि न्यायपालिका का जो कार्य है वो कार्य है नागरिकों की समस्या का समाधान करना, ना कि राज्यों के विवादों को या राज्य व्यवस्था की समस्या को सॉल्व करना। तो न्यायपालिका का प्राथमिक कार्य और कर्तव्य है नागरिक समस्याओं को दूर करना। फिर भी अगर हम देखें न्यायपालिका के पास जितने भी केसेस आते हैं उसमें जो प्राथमिकता जो है, न्यायपालिका अपील के केसों को बाद में सुनती है, लेकिन सबसे पहले वो केंद्र और राज्य के जो विवाद होते हैं उनको सुनते हैं, क्योंकि ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो इससे हम ये समझते हैं कि जहाँ संघात्मक शासन है, शक्ति का विभाजन है, वहाँ पर केंद्र और राज्य में विवाद होंगे। यदि हम संविधान को लिखें और उसको कठोर बनाएं तो यहाँ पर जो विवाद है वो, अ, नहीं होंगे, या होंगे भी तो बहुत कम होंगे, और उसके लिए न्यायपालिका भी है। अगला है शासन के निरंकुश होने का भय। परिवर्तनशील संविधान में सत्ताधारी बहुमत में होने के कारण संकट काल में ही नहीं, शांति काल में भी संविधान का परिवर्तनशीलता का लाभ उठाकर उसमें अपनी इच्छा अनुसार परिवर्तन कर सकते हैं। इसके अलावा सत्ताधारी बहुमत में होने के कारण अपनी शक्तियों को मनमाने ढंग से बढ़ाकर निरंकुश शासन की आधारशिला रख सकते हैं। आइए हम देखते हैं इसमें एक उदाहरण। हम अर्थशास्त्र को तो जानते ही हैं। अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने ये लिखा है कि कोई भी शासक अपनी इच्छा अनुसार या अपनी स्वेच्छा से शासन नहीं करेगा। शासक जब भी कोई निर्णय लेगा, जब भी कोई कार्य करेगा, तो मंत्री परिषद से परामर्श करके ही कोई कार्य करेगा।
अर्थशास्त्र का अनुसरण जो है ब्रिटिश शासन ने भी किया था। जैसे भारत में गवर्नर जनरल का पद होता है, जैसे गवर्नर जनरल के लिए एक कार्यकारिणी परिषद होती थी और कार्यकारिणी परिषद के परामर्श से गवर्नर जनरल को कार्य करना होता था। प्रारंभ में ये जो परामर्श को मानना बाध्यकारी नहीं था, पर बाद में गवर्नर जनरल के लिए इन परामर्शों को मानना बाध्य हो गया। उसी प्रकार से स्टेट गवर्नर थे, वो भी मंत्री परिषद के परामर्श पर उनको कार्य करना होता है। तो अगर हम भारत की बात करें तो भारत के संविधान में अनुच्छेद 75 में सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत है, जिसमें प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद अपने विभिन्न कार्यों के लिए सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। तो यहाँ हमें ये पता चलता है कि अगर एक व्यक्ति को पूरी तरीके से शक्ति दी जाए और उसे परामर्श को मानने के लिए बाध्य ना किया जाए तो वो निरंकुश हो सकता है और निरंकुशता से निरंकुशता जो होती है वो भय उत्पन्न करती है शासन के लिए। पांचवा, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना। संशोधन प्रक्रिया चूँकि सरल होती है, इसलिए संविधान राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना बन सकता है। जिस किसी दल का संसद में बहुमत होता है, वह संविधान में जैसा चाहे वैसा संशोधन कर सकते हैं तथा बहुमत बहुसंख्यक जनता के हितों की उपेक्षा कर सकते हैं। जैसे कि यूरोप के जितने भी देश थे और जितने देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया था, वो सब राजनीतिक दलों के ही निर्णय के कारण हुआ था। रा, इन राजनीतिक दलों में व्यापारी वर्गों का वर्चस्व था। आधे से ज़्यादा जो लोग थे, नेता थे, वो महत्वाकांक्षी थे। तो अपनी इच्छा के अनुसार, अपने बहुमत के आधार पर इन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में देश को डाल दिया, झोंक दिया। द्वितीय विश्व युद्ध के पहले दुनिया में जितने भी देश थे, अधिकांशतः किसी भी देश में उतना लिखित कोई संविधान हुआ नहीं करता था। अमेरिका जहाँ लिखित संविधान था, तो उन्होंने अपने संविधान को ताक में रखकर वो युद्ध में भाग लिया था। अमेरिका के संविधान में कहीं पर नहीं लिखा है कि विश्व में वर्चस्व के लिए अमेरिका को युद्ध में झोंक दो, पर अमेरिका ने ऐसा किया।
उसी प्रकार से अगर देखो तो जर्मनी में हिटलर, इटली में मुसोलिनी, या फिर आप स्टालिन को ही देख लीजिए। अगर एक प्रकार से देखें तो इन्होंने संविधान को अपने जेब में रखकर इन्होंने युद्ध किया था। और अगर हम देखें फ्रांस युद्ध में इतना ज़्यादा कंगाल हो चुका था, बहुत ज़्यादा बर्बाद हो चुका था, ये उनके संविधान में कहीं नहीं लिखा था कि पूरा बर्बाद हो जाओ और युद्ध में आ, चले जाओ, ऐसा उनके संविधान में नहीं लिखा था। तो जितने राजनीतिक दल थे, जितने नेता थे महत्वाकांक्षी, उन्होंने अपनी महत्वाकांक्षा के लिए, अपनी इच्छा के लिए देश को युद्ध में झोंक दिया था। और इन्होंने कोई जनता की समस्या की ओर किसी भी प्रकार का कोई ध्यान नहीं दिया है। इसलिए द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जितने भी संविधान बनाए गए, लगभग वो लिखित संविधान थे, कठोर भी संविधान थे, क्योंकि जनता को डर था कि अगर संविधान लिखा ना जाए और उसको कठोर ना किया जाए तो ये राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना बन जाएगा। छठवां, लोकतंत्र शासन के अंत का खतरा। परिवर्तनशील संविधान उन देशों के लिए अनुपयुक्त है जहां की जनता अशिक्षित व राजनीतिक चेतना से रहित है। ऐसे देश में कोई भ्रष्ट राजनीतिक दल जनता के अधिकारों व स्वतंत्रता के साथ खिलवाड़ करके प्रजातंत्र शासन को ही समाप्त कर सकता है। जैसे हम पश्चिम एशिया में देखें या मध्य पूर्व में हम देखते हैं या अरब देशों की तरफ हम देखते हैं, और हम देख सकते हैं जैसे लीबिया है, सीरिया है, इराक है, इन देशों में अगर हम देखें तो यहाँ लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरा है। लोकतंत्र यहाँ नाम मात्र का यहाँ पर लोकतंत्र है, यहाँ तानाशाह हमें देखने को ज़्यादा मिलता है। 1970 से लेकर 1975 के बीच अगर हम देखें तो यहाँ की जो राजनीतिक व्यवस्था है वो उठा पटक की व्यवस्था है। जब भी सेना को मौका मिलता है वो शासन की सत्ता हथिया लेते हैं। ये जो देश हैं इनकी राज व्यवस्था जो है वो धर्म पर केंद्रित राज्य व्यवस्था है और कहीं ना कहीं दूसरे देशों से ये प्रभावित होते हैं, जैसे कि रूस से प्रभावित होते हैं, अमेरिका से ये प्रभावित होते हैं। उनका उनसे प्रभावित होकर भी ये कई सारे कार्य करते हैं। आप अफगानिस्तान में देखिएगा कि वहाँ तालिबान घुस आया है। अब ऐसी कंडीशन में इन देशों से लोकतंत्र की कोई उम्मीद नहीं रखी जा सकती है। तो जो अलिखित संविधान होता है या लचीला जो संविधान होता है, वहाँ पर कोई भी तानाशाह आके लोकतंत्र को ही समाप्त कर सकता है। आइए हम देखते हैं कि अलिखित संविधान के दोष क्या हैं। अलिखित संविधान का जो पहला जो दोष है वो है अस्पष्ट और अनिश्चित। इसकी अधिकांश बातें लिखित ना होने के कारण यह अस्पष्ट और अनिश्चित होती है। संविधान की व्याख्या में कठिनाइयों के साथ-साथ इस उसके किसी धारा के संबंध में भी विवाद हो सकता है। संविधान को निश्चित करने व स्पष्ट करने के लिए बार-बार परिवर्तन की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ब्रिटेन है और जो न्यूजीलैंड है, यहाँ पर अलिखित संविधान है और यह संविधान सक्सेसफुल है। क्यों है? क्योंकि ये जो देश हैं इनका क्षेत्रफल भी छोटा है, इनकी जनसंख्या भी बहुत कम है और इनके इतिहास को देखें तो इनके इतिहास में भी हमें एकरूपता देखने को मिलती है। लेकिन क्या संघात्मक राज्यों में जहाँ पर जनसंख्या भी बहुत है और क्षेत्रफल भी बहुत है, वहाँ पर एक जगह या केंद्र सरकार के पास ही शक्ति नहीं दी जा सकती है, राज्यों को भी शक्ति देना ज़रूरी है। तो यहाँ पर शक्ति का जो विभाजन है वो हमें देखने को मिलता है और शक्ति का विभाजन है तो जाहिर सी बात है कि उसका स्पष्ट उल्लेख करना भी ज़रूरी है। आइए हम एक उदाहरण देखते हैं अमेरिका का। अमेरिका का देखें तो अमेरिका में औपनिवेशिक शासन था ब्रिटेन का और सारी जो शक्तियां थी वो ब्रिटेन के पास होती थी। मध्यवर्ती सरकार के पास कोई शक्ति नहीं है, निचली सरकार के पास कोई शक्तियां नहीं है। तो ऐसे में जब अमेरिका का संविधान बनाया गया तो वहाँ पर स्पष्ट उल्लेख किया गया कि जो मध्यवर्ती जो सरकार है उनके पास शक्तियाँ होंगी और राज्य चाहे तो वो संघ से अलग हो सकता है। तो स्पष्ट उल्लेख करना यहाँ पर ज़रूरी था। अगर स्पष्ट उल्लेख नहीं होता तो यहाँ पर भी विवाद की स्थिति देखने को मिलती। लिखा हुआ है फिर भी विवाद होते हैं, अगर ना लिखा हो तो कितना विवाद यहाँ पर होगा।
दूसरा हम इसका उदाहरण देख सकते हैं आपातकालीन उपबंध को लेकर। इसमें हम देखेंगे मिडिल ईस्ट को देख सकते हैं और पाकिस्तान को देख सकते हैं। जब भी यहाँ आपात की जब स्थिति आती है तो ये जो देश हैं उस स्थिति से जल्दी उबर नहीं पाते हैं। पाँच से छः साल जो है इनको लग जाते हैं उस कंडीशन से उभरने के लिए, और इनका जो देश जो है इस आपात स्थिति के कारण 20 से 25 वर्ष तक ये पीछे चला जा सकता है। और इसका हम एक और उदाहरण देख सकते हैं भारत का। भारत में जैसे शिक्षा का अधिकार रखा गया है अनुच्छेद 21 ए में, इसमें ये प्रावधान है कि जो गरीब बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी, जिसमें हम ये भी देखते हैं कि जो प्राइवेट जो स्कूल है एक निश्चित मात्रा में गरीब जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क शिक्षा देंगे, जिसके लिए वो बाध्य नहीं है। यदि हम इसको भारत की संस्कृति पर, प्रथा और परंपराओं के ऊपर अगर हम छोड़ दें तो ये जो शिक्षा का जो अधिकार है ये प्राप्त होने में पचास वर्ष या उससे भी अधिक वर्ष यहाँ पर लग जाएगा। तो हम इतना समय हम वेट करें कि प्रथा और परंपरा के आधार पर नहीं, इसलिए संविधान को लिखना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लिखने से स्पष्टता आती है और निश्चितता आती है, इसलिए लिखित संविधान होना जरूरी है। दूसरा है अस्थिर व लचीलापन। अलिखित संविधान परिवर्तनशील या लचीला होता है। इस कारण आवेश में आकर निहित स्वार्थों की पूर्ति के लिए अविवेकपूर्ण, अन्यायपूर्ण और जनहित के विरुद्ध संशोधन किए जाते हैं। अतः अलिखित संविधान उक्त कारणों से अस्थायी और कमजोर होता है। इसका जो उदाहरण है वो है रूस और चीन। यहाँ का जो संविधान है लिखित तो है पर वो लचीला भी बहुत ज़्यादा है। तो रूस के और चीन के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने अपने पद को आजीवन, कहने का तात्पर्य ये है कि उन्होंने अपने पद को मन चाहे समय के लिए स्थिर कर दिया है, अपने पद को उन्होंने सुरक्षित कर दिया है। आज दुनिया के सामने एक बहुत बड़ी बातें हैं कि निजता का जो अधिकार है उस पर विश्व चर्चा कर रहा है, उसकी ओर आगे बढ़ रहा है।
संयुक्त राष्ट्र संघ ने अपनी घोषणा पत्र में कहा कि निजता का अधिकार होना चाहिए और भारत में भी इसकी चर्चा चल रही है। पर ऐसा देश चीन और रूस जहाँ के राष्ट्रपति ने अपने पद को सुरक्षित रख लिया है, यहाँ पर अगर राष्ट्र की सुरक्षा को लेकर अगर ये प्रश्न उठे कि राष्ट्र की सुरक्षा सर्वोपरि है और इसके लिए सारे जो नागरिक हैं उनके फ़ोन को टैप किया जाएगा, तो ये आसानी से इस नीति को क्रियान्वित कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि लचीला जो संविधान होता है, अलिखित संविधान होता है, तो स्वार्थ में आकर उसमें आ, कई सारे जन जनता के जो हितकर भी नहीं होते हैं ऐसे कार्यों को भी किया जा सकता है। तीसरा है नागरिक अधिकारों की रक्षा में असमर्थ। जिस देश में संविधान अलिखित होता है उस देश की व्यवस्थापिका अपनी इच्छा अनुसार संविधान में संशोधन कर नागरिकों के अधिकार को समाप्त कर सकती है और अलिखित संविधान में नागरिकों के अधिकार की सुरक्षा नहीं होती। अगर संविधान में लिख दिया जाए तो नागरिक के अधिकार वहाँ पर सुरक्षित होते हैं। जैसे हम उदाहरण हम देखते हैं कि ब्रिटेन को हम उदाहरण में देखते हैं। ब्रिटेन में जो स्वतंत्रता है वो नकारात्मक स्वतंत्रता है। नकारात्मक स्वतंत्रता से तात्पर्य है व्यक्ति जो कार्य करना चाहे वो उस कार्य को कर सकता है। यदि वो किसी का मर्डर करना चाहे तो वो मर्डर भी कर सकता है। यहाँ पर अगर संसद को लगता है कि ये अधिकार इनके पास नहीं होने चाहिए या न्यायपालिका को ऐसा लगता है कि ये अधिकार इनके पास नहीं होने चाहिए, तो जब तक संसद या न्यायपालिका उस अधिकार को खारिज ना कर दे तब तक वो व्यक्ति उस कार्य को कर सकता है। पर भारत है और अमेरिका है, यहाँ पर जो स्वतंत्रता है वो सकारात्मक स्वतंत्रता है। यहाँ पर व्यक्ति अपने अधिकारों का प्रयोग जो है वो कर सकता है, पर व्यक्ति के अधिकार से दूसरे व्यक्ति के जीवन में जीवन में कोई कष्ट नहीं आने चाहिए। तो अगर हम बात करें फिर से ब्रिटेन की, तो ब्रिटेन में वहाँ के नागरिकों को, जबकि वहाँ प्रजातंत्र सोलह सौ अट्ठासी से सोलह सौ नवासी में स्टार्ट हुआ है, फिर भी वहाँ के लोगों को महिला मताधिकार के लिए लड़ना पड़ा। क्यों लड़ना पड़ा? क्योंकि वहाँ पर संविधान जो है अलिखित है और परिवर्तनशील है। यहाँ पर नागरिकों के अधिकारों की रक्षा की कोई गारंटी नहीं है। पर भारत में देखिएगा, भारत में जो वर्ण व्यवस्था थी, उसको समाप्त करने के लिए अनुच्छेद पंद्रह दो बनाया गया है, जिसमें हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति भारत में किसी भी कुआँ है, तालाब है, घाट है, मार्ग है, इसका उपयोग वो कर सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि संविधान में लिखा है और अधिकार दिया गया है। तो लिखित होते हैं अधिकार संविधान में, इससे नागरिकों की अधिकारों की सुरक्षा होती है। संघात्मक राज्यों का हम एक उदाहरण हम देखते हैं। जब ब्रिटेन ने उपनिवेश बनाना आरंभ किया, तब उन्होंने देखा और ये महसूस किया कि हमारा जो ब्रिटेन है ये तो छोटा सा है और यहाँ पर हम एकात्मक व्यवस्था के अनुसार हम शासन करते हैं, पर जो हमारा उपनिवेश है ये बहुत बड़ा है, हमसे 10-12 गुना बड़ा है, तो हम यहाँ पर शासन कैसे करें। शुरुआत में तो उन्होंने एकात्मक शासन ही किया, पर उनको एहसास हो गया कि हम एकात्मक शासन नहीं कर पाएंगे, यहाँ हमें राज्यों को शक्ति देना ज़रूरी है। फिर उन्होंने संघात्मक व्यवस्था के द्वारा शासन करना शुरू किया। संघात्मक व्यवस्था में राज्यों को शक्ति देनी शुरू करी। ब्रिटिश जो हैं, महत्वपूर्ण जो विषय हैं जैसे कि प्रतिरक्षा है, विदेश है, संचार है, इन महत्वपूर्ण विषयों को अपने पास रखते थे और बाकी सारे जो विषय होते थे उसके लिए राज्यों को शक्ति दी होगी। तो ये संघात्मक व्यवस्था के लिए जो लिखित संविधान और शक्ति का विभाजन ज़रूरी होता है। और यहाँ पर ये भी देखिएगा, क्योंकि शक्तियाँ बटी हुई हैं तो जाहिर सी बात है कि विवाद होंगे ही होंगे, इसलिए लिखित संविधान होना चाहिए। और भारत जो है और अमेरिका है, यहाँ लिखित संविधान है, फिर भी यहाँ विवाद देखने को मिलता है। तो इसी से ये पता चलता है कि अलिखित में कितना विवाद यहाँ पर होगा। ज़रूरी नहीं है कि बड़ा क्षेत्रफल हो, बड़ी जनसंख्या हो तो ही संघात्मक व्यवस्था होगी। स्विट्जरलैंड जो है एक छोटा सा देश है और वहाँ पर भी संघात्मक व्यवस्था है। क्यों है? क्योंकि स्विट्जरलैंड में फ्रेंच भी हैं, स्वीडिश भी हैं और जर्मन भी हैं, ये सारे लोग वहाँ पर रहते हैं। तो इस विविधता की वजह से भी वहाँ संघात्मक शासन प्रणाली को अपनाई गई है। पांचवा, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना। अलिखित संविधान में साधारण बहुमत से आसानी से ही संविधान संशोधन हो जाते हैं।
सदैव यह खतरा बना रहता है कि जो भी सत्ता में आता है वह अपने हित के लिए अपनी इच्छा अनुसार संविधान में परिवर्तन कर लेता है। इस प्रकार अलिखित संविधान सत्तारूढ़ दल बहुमत या उनके नेताओं के हाथों का खिलौना बनकर रह जाता है। हम देखें अलिखित संविधान को, तो अलिखित संविधान बहुत कम देशों में है, तीन चार ही देशों में होगा, और वहाँ बहुत अच्छी व्यवस्था चल रही है, राजनीतिक दलों के हाथों का खिलौना बना नहीं है। तो हम थोड़ा पीछे जाकर देखते हैं अन्य देशों को, तो हम प्रथम विश्व युद्ध की बात करें और जर्मनी को देखें तो प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी को युद्ध में धकेलने वाला और बर्बाद करने के पीछे राजनीतिक दलों का ही हाथ था। तो प्रथम विश्व युद्ध और हिटलर के पहले अगर हम जर्मनी को देखें तो जर्मनी में बहुदलीय प्रथा थी, बहुदलीय व्यवस्था थी, और इस बहुदलीय व्यवस्था में जो व्यापारी थे, व्यापारियों का बहुत ज़्यादा इसमें प्रभाव था। व्यापारी धन कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए उन्होंने जर्मनी की जो नीतियाँ थी, विधियाँ थी, उसमें मनमाना इन्होंने परिवर्तन किया और जर्मनी को बर्बाद कर दिया विश्व युद्ध में। इसके बाद हिटलर ने देखा कि जर्मनी बर्बाद हो रहा है, तो हिटलर ने सत्ता संभाली और एक कठोर संविधान को बनाया। हालाँकि वो जो संविधान था वो अत्याचारी संविधान भी था। तो जर्मनी को देखकर हम क्या सीख रहे हैं कि ये जो राजनीतिक जो दल हैं वो अपने स्वार्थ में, अपनी इच्छाओं के अनुसार मनमाना परिवर्तन यहाँ पर करते हैं, चूँकि संविधान कैसा है, अलिखित है। अब यहाँ पर हम भारत को देख सकते हैं। भारत में भी जो राजनीतिक दल हैं, कभी महिलाओं को लेकर, कभी अल्पसंख्यकों को लेकर, तो कभी जो पिछड़े लोगों को, उनकी भावनाओं को वो उभारते हैं और अपना फायदा यहाँ पर उठाते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं फ्रांस का। तो फ्रांस जो है द्वितीय विश्व युद्ध तक इन्हीं बहुदलीय व्यवस्था का वो शिकार रहा है। राजनीतिक दल मनमाने तरीके से फ्रांस को पूरा बर्बाद करके रख दिया हुआ था। तो ऐसे में डी गॉल जो थे वो फ्रांस के राष्ट्रपति बनते हैं और आज जो फ्रांस है की स्थिति है उनकी ही वजह से फ्रांस की ये स्थिति है। तो हम देखते हैं संविधान अलिखित है, वहाँ तो खिलौना नहीं बना है राजनीतिक दलों का, पर जहाँ लिखित संविधान है वहाँ हमको देखने को मिलता है कि राजनीतिक दलों ने खिलौना बना के रख दिया है संविधान को। तानाशाही का भय।
सत्ताधारी दल बहुमत के समर्थन के आधार पर किसी भी परिस्थिति में अलिखित संविधान का फायदा उठाकर उसमें ऐसे परिवर्तन कर सकता है जो उसे निरंकुश या तानाशाह बना सकता है। इसमें शासक दल के तानाशाह बनने की पूरी संभावना रहती है। अब हम यहाँ पर देखते हैं, चाहे गद्दाफी हो, चाहे सद्दाम हुसैन हो, चाहे तालिबान हो या हिटलर हो, इन सभी नेताओं ने, इन तानाशाहों ने अपनी तानाशाही के आधार पर संविधान और नियमों को तोड़ मरोड़ कर इन्होंने शासन किया है। हालाँकि अगर लिखित संविधान होता भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इतने तानाशाह हैं कि उनके लिए संविधान भी कोई मायने नहीं रखता। यहाँ पर अगर संविधान लिखित होता तो एक विकासशील राज व्यवस्था में जो नागरिक हैं या विरोधी दल है तो कम से कम वो न्यायपालिका की दुहाई तो दे पाते, पर वो अलिखित संविधान होने की वजह से वो दुहाई भी नहीं दे पाएँगे। अगर इसका हम उदाहरण देखें पाकिस्तान में तो जिया उल हक हैं और मुशर्रफ है, इनके शासनकाल में आपको देखने को मिलेगा कि इतना तानाशाही था, राजनीतिक अस्थिरता आ चुकी थी। चूँकि वहाँ का संविधान लिखित है इसलिए वहाँ पर राजनीतिक स्थिरता लाई जा सकी। तो हम देखते हैं कि जो अलिखित संविधान होता है, लिखा ना होने की वजह से वहाँ तानाशाही बढ़ने की जो संभावना होती है वो ज़्यादा होती है। पर अगर लिखित हो तो न्यायपालिका के पास जाकर संविधान को या देश को बचाया जा सकता है। बी, अपरिवर्तनशील अथवा कठोर संविधान का अर्थ और इसकी परिभाषा देखेंगे। जिस संविधान में साधारण कानून और संवैधानिक कानूनों को बनाने व संशोधन की प्रक्रिया अलग-अलग होती है तो वह संविधान अपरिवर्तनशील अथवा कठोर कहा जाएगा। कठोर संविधान में संवैधानिक कानून व साधारण कानून में मौलिक भेद किया जाता है तथा जिसमें संवैधानिक कानूनों में संशोधन परिवर्तन के लिए साधारण कानून के निर्माण से भिन्न एक विशेष प्रक्रिया जो अपेक्षाकृत साधारण कानून बनाने की प्रक्रिया से कठिन होती है, अपनाना आवश्यक होता है। इस प्रकार के संविधान में संशोधन करने के लिए राज्य की संसद अथवा व्यवस्थापिका को ही एकाधिकार प्राप्त नहीं होता है, उन्हें राज्यों की व्यवस्थापिकाओं का भी समर्थन लेना आवश्यक होता है। अमेरिका का संविधान इस प्रकार के संविधान का एक सर्वोत्तम उदाहरण है, क्योंकि अमेरिका की कांग्रेस व्यवस्थापिका को वहाँ कांग्रेस कहा जाता है। सामान्य कानूनों का निर्माण तो साधारण बहुमत से कर लेती है, लेकिन संवैधानिक कानूनों में संशोधन करने के लिए व्यवस्थापिका के दो तिहाई बहुमत द्वारा पारित संशोधन प्रस्ताव को तीन चौथाई राज्यों की व्यवस्थापिका द्वारा स्वीकृति होना आवश्यक होता है। जैसे कि हमने देखा कि कठोर जो संविधान है उसमें अगर आपको संशोधन करना है तो साधारण कानून और जो संवैधानिक कानून है दोनों की संशोधन की प्रक्रिया अलग-अलग होती है। साधारण कानून में अगर परिवर्तन करना है तो साधारण बहुमत से, लेकिन संवैधानिक कानूनों में अगर परिवर्तन करना है तो उसको विशेष बहुमत से पारित करना होता है, जिसे हम कठोर संविधान कहते हैं। अब हम कठोर संविधान के गुणों को की तरफ चलते हैं। कठोर संविधान के गुण, पहला जो गुण है वो है स्थायित्व का गुण। अपरिवर्तनशील संविधान में संशोधन करने के लिए एक विशेष प्रकार की जटिल प्रक्रिया अपनाने जाने के लिए क्षणिक आवेश में या दलगत राजनीति द्वारा समय-समय पर सुगमतापूर्वक संशोधन नहीं किया जा सकता। परिणाम स्वरूप राज्य की शासन विधि तथा उसके राजनीतिक जीवन में स्थिरता, स्थायित्व बना होता है। हम इसमें एक उदाहरण देखते हैं, हम अमेरिका का उदाहरण देखते हैं। अमेरिका के संविधान में केवल सात अनुच्छेद हैं, 10 से 12 पन्नों में अमेरिका का संविधान है और जब से अमेरिका स्वतंत्र हुआ है उसके बाद से केवल 27 संशोधन ही अमेरिका के संविधान में किए गए हैं, केवल 27 संशोधन। जबकि भारत जो है 1947 में आज़ाद हुआ है और 1950 में देश का संविधान लागू हुआ है और भारत 100 से भी ज़्यादा संशोधन कर चुका है। पर आप अमेरिका को देखिएगा कि अमेरिका ने अब तक केवल 27 संशोधन ही किए हैं। ये इस बात को दिखाते हैं कि अमेरिका का जो संविधान है वो कठोर संविधान है। अमेरिका में रहने वाले जो लोग हैं वो ब्रिटिश मूल के लोग ही हैं और अपने ही देश से वो युद्ध करके, संघर्ष करके अमेरिका की आज़ादी की लड़ाई उन्होंने लड़ी है।
अमेरिका में जो शासन प्रणाली थी उसमें परिवर्तन आया है, इसलिए स्थायित्व के लिए उन्होंने अपने देश के संविधान को कठोर बनाया है। दूसरा हम उदाहरण देखते हैं दक्षिण अफ्रीका का। दक्षिण अफ्रीका में यदि संविधान में संशोधन करना है तो तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। तीन चौथाई बहुमत जो कि दुनिया के किसी भी संविधान में संशोधन के लिए नहीं अपनाए गए हैं, वो केवल दक्षिण अफ्रीका में ही अपनाए गए हैं। प्रश्न ये उठता है कि दक्षिण अफ्रीका में इतना कठोर क्यों रखा गया संविधान में संशोधन करने के लिए? वो इसलिए क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में जो गोरे थे वो वहाँ पर शासन करते थे, उनका ही प्रभुत्व था, पहले भी था, आज भी कहीं ना कहीं गोरों का ही क्या था, वर्चस्व है वहाँ। तो उन्हें डर था कि जो काले जो मूल निवासी है वहाँ के, उनके अधिकारों का हनन ना हो जाए, उनसे संबंधित जो अधिकार है उसके हनन ना हो जाए, इसलिए उन्होंने कठोर संविधान रखा है। क्यों? क्योंकि वहाँ की भी राजनीतिक व्यवस्था परिवर्तनशील है और उनको भी स्थायित्व चाहिए था, इसलिए उन्होंने भी अपने संविधान को कठोर बनाया है। भारत देखते हैं अगला एग्जाम्पल। भारत का भी संविधान कठोर है। भारत में भी यदि संविधान में संशोधन करना है तो विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है, जिसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए होता है। तो भारत का भी जो संविधान है वो कठोर संविधान है, और कठोर संविधान इसलिए होता है कि स्थायित्व को लाया जाए। और उन देशों में जिन देशों में परिवर्तन बहुत हुए हैं, क्रांतियां बहुत हुई हैं, शासन व्यवस्था अलग थी, तो वो चाहते थे कि उनके देश में स्थायित्व आए, इसलिए उन्होंने अपने देश का संविधान कठोर बनाया है।